हेलो प्यारे बच्चों, मैं doctor Bharat Lal Meena LBS government college Kotputli, सह आचार्य राजनीति विज्ञान। बच्चों, मैं क्रमशः ब्रिटिश संविधान के विकास, महत्व और विशेषताएँ उसके बारे में चर्चा करूँगा क्रमशः, क्योंकि पिछले वीडियो में ब्रिटिश संविधान के विकास के बारे में बताया था मैंने, और अब क्रमशः ब्रिटिश संविधान का महत्व, विशेषताएं, उसी क्रम में एक प्रश्न उठता है कि क्या ब्रिटिश संविधान का अस्तित्व है? वस्तुतः डी टॉकविले और टॉमस पेन की विचारधारा ठीक नहीं है। उनके द्वारा ब्रिटिश संविधान के अस्तित्व को अस्वीकार करते हुए जो तर्क दिए गए उन्हें स्वीकार नहीं किया जा सकता। डी टॉकविले और टॉमस पेन ब्रिटिश संविधान के अस्तित्व को नहीं मानते। इंग्लैंडवासी तो इस बात पर गर्व करते हैं कि उनका संविधान एक श्रेष्ठ और प्राचीन संविधान है, किंतु अन्य विद्वानों द्वारा इस संविधान के अस्तित्व पर ही संदेह व्यक्त किया। बर्क ने अपने ग्रंथ फ्रांस की राज्य क्रांति पर विचार में ब्रिटिश संविधान की प्रशंसा करते हुए कहा था कि हमारा संविधान अत्यंत श्रेष्ठ है, जहां विश्व के अन्य देशों में वांछित परिवर्तन हेतु क्रांति और रक्तपात की आवश्यकता होती है, हमारे द्वारा ये परिवर्तन शांतिपूर्ण और संवैधानिक मार्ग से किया जा सकता है। इस पर अमेरिका के प्रसिद्ध विद्वान टॉमस पेन ने बर्क को चुनौती देते हुए कहा था, क्या बर्क महोदय ब्रिटिश संविधान की कोई प्रति प्रस्तुत कर सकते हैं? यदि नहीं तो हम इस निष्कर्ष पर पहुंचते हैं कि ब्रिटिश संविधान का अस्तित्व न तो कभी था न है, यद्यपि उक्त संविधान के विषय में बहुत कुछ कहा गया है। पेन अपने मूल विचार को व्यक्त करते हुए कहते हैं कि जहां ब्रिटिश संविधान को प्रत्यक्ष रूप में उपस्थित नहीं किया जा सकता वह संविधान होता ही नहीं। फ्रांस के प्रसिद्ध इतिहासकार डी टॉकविले और ब्रिटिश लेखक बर्नार्ड शॉ ने भी अपने ऐसे ही विचार व्यक्त किए हैं। इस संबंध में पेन और टॉकविले ने कुछ तर्क दिए हैं जो इस प्रकार है कि ब्रिटिश संविधान न तो किसी संविधान सभा का परिणाम है और न ही लेखबद्ध। पेन और डी टॉकविले का विचार है कि संविधान का निर्माण किसी संविधान निर्मात्री परिषद के द्वारा किया जाना चाहिए, लेकिन ब्रिटिश संविधान परिषद के निश्चयों का परिणाम है और नहीं ये लेखपत्र के रूप में है। ब्रिटिश संविधान का लचीलापन। अमेरिका और फ्रांस आदि देशों के संविधानों में संशोधन के लिए साधारण कानून के निर्माण से भिन्न प्रक्रिया को अपनाया गया है। इसके आधार पर डी टॉकविले और पेन के द्वारा इस विचार को अपना लिया गया है कि संविधान उसे ही कहा जा सकता है जिसमें परिवर्तन के लिए विशेष प्रक्रिया को अपनाना आवश्यक हो। ब्रिटिश संविधान लचीला होने के कारण उनके द्वारा उसके अस्तित्व पर संदेह व्यक्त किया गया।
तीसरा, संवैधानिक कानून या आधारभूत नियमों का अभाव। अमेरिका और फ्रांस आदि देशों में संविधान की सर्वोच्चता की धारणा को अपनाया गया है, जिसका तात्पर्य है संविधान में वर्णित नियमों अर्थात संवैधानिक कानूनों की साधारण कानूनों की तुलना में श्रेष्ठता। इंग्लैंड में संविधान की सर्वोच्चता की धारणा को नहीं, वरन संसद को प्रभुता की धारणा को अपनाया गया। इंग्लैंड में संवैधानिक कानूनों तथा साधारण कानूनों का कोई भेद नहीं है। ब्रिटिश संविधान में आधारभूत नियमों का अभाव होने के कारण उनके द्वारा उसके अस्तित्व पर संदेह व्यक्त किया गया। ब्रिटिश संविधान का अस्तित्व है। पहला कि लिखित और अलिखित संविधान का भेद अवास्तविक। डी टॉकविले और पेन की विचारधारा का प्रमुख आधार ब्रिटिश संविधान का अलिखित होना है, लेकिन लिखित और अलिखित संविधान का भेद वैज्ञानिक नहीं। वास्तव में कोई भी संविधान न तो पूर्णतया लिखित होता है और न पूर्णतया अलिखित। गार्नर के शब्दों में लिखित और अलिखित संविधान में मात्र मात्रा का ही भेद होता है, प्रकार का नहीं। अमेरिकी संविधान को लिखित संविधान का प्रथम और श्रेष्ठ उदाहरण बताया जाता है, किंतु अमेरिकी शासन व्यवस्था का पूर्ण ज्ञान सात धाराएं पढ़ने से नहीं हो जाता। शासन व्यवस्था को अनेक व्यवहार शासन व्यवस्था के अनेक व्यवहार, प्रथाएं, परंपराएं संविधान के ही अंग हैं और उनके संबंध में जाने बिना संविधान का अध्ययन अधूरा ही रहता है। मंत्रिमंडलीय व्यवस्था, राजनीतिक दलों का उदय, मंत्रिमंडलीय व्यवस्था, राजनीतिक दलों का उदय, राष्ट्रपति का निर्वाचन इस प्रकार की परंपराओं के उदाहरण हैं। जब लिखित और अलिखित संविधान का भेद ही वैज्ञानिक और वास्तविक नहीं है तो इस आधार पर ब्रिटिश संविधान के अस्तित्व को कैसे अस्वीकार किया जा सकता है। ब्रिटिश संविधान एक अंश लिखित है। ब्रिटिश संविधान का एक अंश लिखित है। यदि लिखित होना ही संविधान का आधार समझा जाता है तो ब्रिटिश ब्रिटेन के अलिखित संविधान में भी महत्वपूर्ण लिखित अंश पाया जाता है। ब्रिटिश संविधान के अंतर्गत राज सिंहासन के संबंध में उत्तराधिकार की व्यवस्था, कार्यपालिका विभागों की व्यवस्था, मताधिकार निर्वाचन, संसद के दोनों सदनों के पारंपरिक संबंध और कार्यपालिका के कार्य कानून द्वारा ही निश्चित किए गए हैं। 1215 का मैग्ना कार्टा, 1628 का अधिकार याचना पत्र, सोलह का अधिकार पत्र, 1920 का आयरलैंड की स्वतंत्रता का अधिनियम, उन्नीस सौ सैंतीस का सम्राट के मंत्री परिनियम, उन्नीस सौ सैंतीस का सम्राट के मंत्री परिनियम, उन्नीस सौ सैंतालीस का भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम तथा 1911 और उन्नीस सौ उनचास के संसदीय अधिनियम इसी प्रकार के उदाहरण हैं। इस प्रकार ब्रिटेन के अलिखित संविधान में भी महत्वपूर्ण लिखित अंश पाया जाता है।
ब्रिटिश संविधान को अलिखित और अमेरिकी संविधान को लिखित कहा जाता है, लेकिन इन दोनों में भेद केवल यह है कि एक में लिखित अंश की प्रधानता है तो दूसरे में एक में अलिखित अंश की प्रधानता है तो दूसरे में लिखित अंश की। ब्रिटिश संविधान केवल सिद्धांत में ही लचीला है, व्यवहार में नहीं। डिटाकविले और टॉमस पेन के अन्य तर्कों का भी कोई महत्व नहीं है। यद्यपि सैद्धांतिक दृष्टि से ब्रिटिश संविधान लचीला है, लेकिन लचीला होने के कारण ही उसे संविधान मानने से इनकार कैसे किया जा सकता है? यदि टॉकविले और टॉमस पेन का तर्क सही होता तो फिर राजनीति विज्ञान की पुस्तकों में परिवर्तनशीलता के आधार पर संविधान के दो भेद, लचीला संविधान और कठोर संविधान न बताए जाते। इसके अतिरिक्त ब्रिटिश संविधान केवल सिद्धांत में ही लचीला है। व्यवहार में ब्रिटिश संविधान की रूढ़िवादिता और उनकी राजनीतिक परिपक्वता ने परिपक्वता ने उन्हें उसे पर्याप्त सीमा तक कठोर बना दिया है। ब्रिटेन में ऐसी परंपरा है कि शासन व्यवस्था में यदि महत्वपूर्ण परिवर्तन करना हो तो यह कार्य चुनाव के समय जनता से स्पष्ट आदेश प्राप्त करने के बाद ही किया जाए। ऐसी स्थिति में संसद एक संविधान सभा हो जाती है और व्यवहारिक दृष्टि से संविधान को लचीला नहीं कहा जा सकता। चौथा, ब्रिटिश संविधान में आधारभूत नियम। ये कहना भी नितांत गलत है कि ब्रिटिश संविधान में आधारभूत नियम नहीं है। Magna Carta petition of rights 1628 और बिल ऑफ राइट्स सोलह को इस प्रकार के आधारभूत नियम कहा जा सकता है। वास्तव में संविधान का अस्तित्व संविधान के लेखबद्ध होने या उसके कठोर होने पर निर्भर नहीं करता, वरन इस बात पर निर्भर करता है कि क्या शासन व्यवस्था का संचालन करने वाले कुछ आधारभूत तत्व हैं। डाइसी के शब्दों में संविधान लिखित था, अलिखित उन सभी नियमों और कानूनों का संग्रह होता है जिनका राज्य की प्रमुख सत्ता के प्रयोग अथवा वितरण पर प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप से प्रभाव पड़ता है। ब्रिटेन में संदेश, ब्रिटेन में सदैव ही इस प्रकार के नियमों की सत्ता रहती है, रही है तथा इस दृष्टि से ब्रिटेन में संविधान का अस्तित्व रहा है। विल्फ्रेड हैरिसन लिखते हैं कि ब्रिटेन का संविधान उतना ही आधारभूत और नियमों का संग्रह है जितना कि संयुक्त राज्य अमेरिका, सोवियत संघ व फ्रांस के संविधान। Professor Munro, Jennings, Bryce, doctor Finer, आग और जिंक तथा अन्य लेखकों द्वारा भी ऐसे ही विचार व्यक्त किए गए हैं। वास्तव में संविधान का तात्पर्य कागज़ के टुकड़ों से नहीं, वरन ऐसी वैधानिक संस्थाओं से होता है जिनके आधार पर शासन व्यवस्था का संचालन होता है। ब्रिटेन में ऐसी संवैधानिक परंपराओं का उदय विश्व के अन्य किसी भी देश के पूर्व हो गया था। जेनिंग्स के शब्दों में अगर संविधान से हमारा तात्पर्य संस्थाओं से है, कागजों से नहीं, तो ब्रिटेन में संविधान का अस्तित्व रहा है। वस्तुतः ब्रिटिश संविधान के अस्तित्व पर कोई संदेह नहीं किया जा सकता। आग तथा जिंक के शब्दों में कहा जा सकता है कि ये निश्चित है कि पेन तथा डिटाकविले के समय से काफ़ी पहले इंग्लैंड में संविधान था, ऐसा संविधान जिसकी सत्ता के प्रति ब्रिटिश जाति सचेत थी और उसके इतिहास पर गर्व करती थी। ब्रिटिश संविधान के बारे में इस तरीके के जो विवाद भ्रम था उस पर अब चर्चा की और टॉमस पेन और डी टॉकविले इसके अस्तित्व पर प्रश्न चिन्ह खड़ा करते हैं और फिर इनके जो डी टॉकविले और टॉमस पेन के विपक्ष में कि ब्रिटिश संविधान का अस्तित्व है, हमने अभी इन पॉइंटों में देखा कि लिखित और अलिखित संविधान का भेद अवास्तविक, ब्रिटिश संविधान एक अंश है का एक अंश लिखित है, ब्रिटिश संविधान केवल सिद्धांत में ही लचीला है, व्यवहार में नहीं, ब्रिटिश संविधान में आधारभूत नियम है और इस तरीके से ब्रिटिश संविधान का अस्तित्व माना जाता है। अब है ब्रिटिश संविधान के स्रोत। ब्रिटिश संविधान के स्रोत क्या हैं? ब्रिटिश संविधान के स्रोत हैं महान अधिकार पत्र या ऐतिहासिक प्रलेख, संसदीय अधिनियम, न्यायिक निर्णय, सामान्य विधि, प्रथाएँ और परंपराएँ, संविधान पर टीकाएँ। हम्म। अब चूँकि ब्रिटिश संविधान का अधिकांश भाग अलिखित है, परंपराओं पर आधारित है, तो हम इसके स्रोत के बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे। एक बार फिर मैं जो ये इसके स्रोत हैं उनको क्रम से फिर मैं दोहराना चाह रहा हूँ। पहला है महान अधिकार पत्र या ऐतिहासिक प्रलेख, Magna Carta, bill of petition of rights, bill of rights, संसदीय अधिनियम, न्यायिक निर्णय, सामान्य विधि, प्रथाएँ और परंपराएँ, संविधान पर टीकाएँ, जैसे डाइसी ने लिखी the law of the constitution, Beazard का इंग्लिश कॉन्स्टिट्यूशन आदि। तो धन्यवाद बच्चों। अब अगले अगले जो वीडियो है उसमें क्रमशः ब्रिटिश संविधान के स्रोत का विस्तार से चर्चा करेंगे स्रोतों पर। धन्यवाद।